हलो फ्रेंट्स वेलकम टू नीलम्स क्रियेशन्स फ्रेंट्स आज मैं आपको लड़ू गोपाल जी के लिए बहुत प्यारी सी ड्रेस बनाना सिखाऊंगी इवन बिगनर्स भी इस ड्रेस को बहुत इजी ली बना सकते हैं लेकिन यह जीरो से लेके आप पांच नंबर तक जी के गोपाल जी को पहना सकते हैं फिर इसके बाद हमारे गोपाल जी का साइस बड़ा हो जाता है तो उनको चोली की जुरत भी पढ़ती है तो मैं यह चोली लेस आपको ड्रेस बनाना सिखाऊंगी तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं फोर नंबर मेरा धागा है फोर प्लाई मीन्स और नाइन नंबर मेरा क्रोशिया है तो देखिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हम बेसिक नॉट लेंगे फ्रेंड से ना बिगनर्स अगर पहली बार देख रहे हो वीडियो तो मैं उसी हिसाब से आपको बताना चाहूंगी तो ये देखिए आपने एक बेसिक चेन ली अब आप एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस चेन ले लें फ्रेंड्स और देखिए ये मुड़नी नी चाहिए चेन और ऐसे गुलाई में लेते हुए इसको आपने ये स्लिप नौट के थूँ ऐसे कर लेना है तो ये जो साइज बन रहा है फ्रेंड्स ये बन रहा है वैसे दो नमबर तक चीके गुपाल जी का अगर आपको चेन बड़ी लेनी है जैसे मतलब आपने जब आप चेन लेना फ्रेंड्स तो ये गुपाल जी के गले में पहना के देख लें कि ये पूरी आ रही है कि नहीं आ रही है तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा बड़ा आपको करके बताती हूँ जैसे ये मैंने 10 का लिया था ना तो इसको लेंगे हम 11, 12, 13, 14 चौदा चेन्ज मैंने ले ली और इसको गोलाई में गुमाते हुए यह यहां लास्ट में आप ऐसे डालें और स्लिप नॉट के थूरू ऐसे बांध लें और एक चीज का और ध्यान रखें यह जो आप चेन लें फ्रेंज यह बहुत लूज लें ज्यादा टाइट ना लें इसको यह बहुत जल्दी और जट पर ड्रेस बनती है फ्रेंज यह तो यह थोड़े बढ़े गो पाल जी का सिर आ जाएगा इसमें तीन नंबर तक जी का अगर चौदा की जग आप जैसे मैंने यहां बारा ली या चौदा ली दो दो चेन आप बढ़ाते जाएंगो पाल जी के सिर से मापलें डिजाइन नीचे बहुत इजी ली बन जाएगा अब देखिए हम क्या करेंगे हम यहीं से ही डिजाइन डालना शुरू कर देंगे एक दो तीन चेन मैंने ली फ्रेंट्स अब इसी चेन में से यह देखिए मैं क्या करूंगी यह एक देखो मैं लंबा खींच रही हूं इसको है ना एक फिर से इसी में डालूंगी दो और य 3 चार बार इसने स्लिए उसमें लै अब जैसे को और 2 और यह आसे किया मैंने अब मैं फिर से इसी में डाल लूँ गी यह देखिए जो यह चेंन है ना यह देखिए जहां पर मैंने यह पॉफ नर्ट बना यह पॉफ श्टिच बनाई इसी में फिर से डालोंगी यह एक इसको भी थोड़ा लंबा खिंचेंगे ये दो ये तीन और ये चार चार बार मैंने लिया और ये यहाँ पर निकाल दिया और इसके बाद ये कर लिया ऐसे तो ये एक में दो डूडल गए अब ये जो इसके साथ वाली चेन है यहाँ पर friends मैं single crocheting करूँगी मतलब simple double crochet किया मैंने एक बार यह बिल्कुल इसके साथ वाले में डालना friends आपने है ना यह ध्यान रख ले ना यहाँ पर जिसे मैंने भी आगे वाले में डाल दिया था भी तो ऐसा ना हूँ एक और अगले वाले में भी एक बार double crochet यह दो हो गए अब अगले वाले में अगले चेन में फिर से हमने ऐसे इडालना है यह एक यह दो देखिए लंबा खींचना है friends यह थोड़ा धागा डीला छोड़ना जो beginners हैं उनके लिए मैं सला दूँ तीन बिल्कुल डीला डीला यह चार और यह ऐसे निकाला इनका एक बना दिया अब फिर से इसी में ही डालेंगे और यह लंबा खिंचेंगे एक यह दो तीन और यह चार यह ऐसे और ऐसे यह देखिए यह कुछ ऐसे इस तरीके से आएगी first line मतलब कि दो में हमारा देखो क्या हुआ है यह दो हमारे puff stitch है दो हमारे double crochet है यह देखिए यह दो हमारे एक और यह दूसरा double crochet फिर से हमने यह चार फिर चार की बाला फिर से यह हमने अगली chain में बनाया है अब अगली chain में हम एक बार double crochet डालेंगे यह इस से यह यहाँ पे फ्रेंस यह एक यह अगली वाले में दो इस तरीके से यह देखिए अब अगली चेन में हमने फिर से एक फोड़ा डीला छोड़ें दागा एक यह दो यह तीन और यह चार यह ऐसे बाहर निकाला दो दो का एक फिर से इसमें डालेंगे एक दो यह तीन और यह चार यह इस तरीके से तो हमारे पास पॉफ स्टिच बन गए एक, दो, तीन बन गए हैं अभी तक तो अगले वाले में अब यह डबल क्रोश्या एक बार यह डबल क्रोश्या दो बार ऐसे को आगे फिर हम ऐसे ही करेंगे अगली वाले चेन में चेन के अंदर एक यह दो यह तीन और यह चार यह से दो दो का एक फिर से इसी में ही यह एक दो यह तीन और यह चार यह कुछ इस तरीके से आया यह देखें अब अगली चेन में फिर से हम दो बार डालेंगे डबल क्रोश्या एक यह दो यह इस तरीके से अब अगली चेन में हम फिर से वही प्रोसीजर करेंगे एक दो यह तीन और यह चार दो दो का एक फिर से इसी में ही डालेंगे एक यह दो यह तीन और यह चार यह देखिए अब यहां हमारे पास एक चेन बची हुई है यह देखिए तो अब हमने यहां पर तो हमने दो दो डालेंगे हुए है तो ऐसे परिशान नहीं होना फ्रेंड्स तो यहां आप एक में दो बार डाल दीजिए यह मैंने जान के छोड़ा है हमने यह तीन लिए हुए थी चेन यह वाली अब इसको हम यहां पर स्लिप नॉट के थरू जोड़ देंगे जो एक दो तीन लिया था यह देखिए यहां पर अब हम यहां पर स्लिप नॉट के थरू आएंगे इन दोनों के बीच में यह ऐसे को ही और ऐसे को यह दिखिए अब इस तहागे को मैं खीच लूँगी ताकि मिर पास लंबे लंबे से पॉप स्टिच बन जाएं तीन और यह चार यह लास्ट वाला निपून ना आपने यह से दो निकालने दो का फिर एक बनाना है हमने फिर यहीं डालेंगे एक यह दो और यह तीन एक और बनेगा यह चार यह ऐसे यह दिखिए हमारी यह लाइन कुछ इस तरीके से आएगी यह ऐसे यह दिखिए यह कुछ इस तरीके का दिखेगा फ्रेंड्स मतलब गुलाई में यह दिखिए अभी यह डिजाइन जब पूरा बनेगा तब आपको इजीली समझाना शुरू हो जाएगा यह हमारे पास एक चोटी की तरह बढ़ना शुरू हो जाएगा यह वाला जो मैं पफ स्टिच बना रही हूँ अब हमने यहाँ पे घर भी बढ़ाने हैं तो देखिए हमने क्या करना है यह जो हमने टू लिये हुए है ना फ्रेंस यह टू है ना तो आपने पहले यहाँ पे डालना है अब और डबल क्रोश्या कर लेना है एक बार फिर एक यह बीच वाली चेन पे हो गया दो बार और तीस पिर से वैसे ही, एक दो, और ये तीन, ये चार, ये ऐसे क्रोशेट किया, फिर से ऐसे ही फ्रेंट्स, एक, दो, ये तीन, और ये चार, ये ये देखिए, ये अपने आप उभरता हुआ, आपको दिखना शुरू हो जाएगा, और ये बैठा हुआ यहां पर, तो यहां पर फि बीच में भी एक बार आप डबल क्रोश्या लेंगे और यहां साइड में भी इसी तरीके से आप इस पूरे सरकल को यहां तक कम्प्लीट कर लें यह देखिए फ्रेंट्स मेरा यह सेकेंड राउंड कम्प्लीट हो गया है अब देखिए हम क्या करेंगे इसको कैसे जोइन करें एक दो तीन यह चार यह इस तरीके से तो यह ठीक आ जाएगा ऐसे को एक यह दो यह तीन और यह चार अगर आपको लगे आप कई बार हाथ पे भी डिपेंट करता है ना हमारे कि अगर हमारा हाथ बहुत जादा लूज हो तो जैसे मेरा छोटा सा गैप आया है तो कहियों का बहुत बड़ा आजाए तो यहां आप slip stitch भी ले सकते हैं फिर भी आप कर सकते हैं अब जैसे हमने यह अगली लाइन बूननी है तो देखिए हम क्या करेंगे अब अब हम यह जो यहां वाला है side वाला हर एक बार में हमने बिल्कुल corner वाले पर एक यह दो यह तीन और यहां हमा चार आना शुरू हो गए यह देखिए यह हमारी ड्रेस ऐसे को बढ़ना शुरू हो गई है friends तो यहां चार आ गए हमारे पास तो यहां पर हम फिर से ऐसे डालेंगे एक दो यह तीन यह चार तो ऐसे ही आप इस राउंड को यहां तक complete कर ले यह देखिए friends मैंने यह अगली लाइन भी complete कर ली मेरी ड्रेस कुछ इस तरीके से आना शुरू हो गई यह देखिए तो यह तरह से पॉंचू की तरह भी बन जाएगी लेकिन मुझे यह थोड़ी चौड़े में चाहिए अगर आपकी ड्रेस में ऐसा होने लगे तो देखिए आप क्या करेंगे अब हम अब अगली सिलाई में यह जो यहां पर हमने एक बार डाला फाना यहां पर हम दो बार डालेंगे दो बार डबल क्रोशे किया मैंने एक ही जगा यह देखिए नेक्स सिलाई में है ना और अगली वाली उसमें चेन में सिंपल डबल क्रोशेटिंग अगले वाले में भी सिंगल ड जो ड्रेस की चुडाई है वो अच्छे से फैली हुई आना शुरू हो जाया है यह देखिए इस तरीके से यह ऐसे यह हलकी सी पॉंचु ड्रेस की तरह आएगी लेकिन यहां पर अब हमें एन्हांस करना है इसको और पूरी सिलाई ऐसे ही बुणनी है आगे जैसे हम ले रहे हम पॉप स्चिच वयथे ही लें आप यह तीन और यह चार ती क्या आप इस त्रीके से यह एक यह दो यह तीन और यह चार यह ऐसे फिर अगले को यह देखें अब अगले वाले में हमने एक बार डबल क्रोश्या अगले वाले में भी एक बार डबल क्रोश्या ऐसे अगले वाले में भी एक बार डबल क्रोश्या यह देखें आप और अगले वाले में अब दो बार डबल क्रोश्या डालें ऐसे को यह देखें तो यह यह देखिए तो ऐसे ही इस लाइन को यहां तक कम्प्लीट कर लें यह देखिए फ्रेंट्स मेरा यह राउंड भी कम्प्लीट हो गया अब हमारा डिजाइन उभरता हुआ साफ दिखाई दे रहा है यह देखिए यह चोटी और यह दबे हुए स्टिच और यह फिर से चोटी यह बहुत प्यारी सी ड्रेस बनेगी और गुपाल जीसको किसी अच्छे फंक्शन में पहन सकते हैं तो यह देखिए अब अगली वाली सिलाई में हम क्या करेंगे जैसे मैंने यहां नीचे डाले थे ना दो डाले हुए ना एक में दो यह देखिए आप तो इससे पीछे व एक में आरी हुटा में जीचे यह देखिए आत्याने के हमने यह दबर क्रोशिय करेंगे हैं दो सिसमे वाले में पहली प्य्uard श्वाटलिके के दो स्वमे की एप तिसरे वाले में भी डबल क्रोशे डाला ऐङांगे में दाल भी में ह। देखो यह डाल दिया ना दो बार मैंने अब अगले वाले में भी दो बार डबल क्रोश्या डालेंगे ताकि यह और ब्रॉड हो जाए निचे से यह देख़े इस तरीके से अब फिर से हम वैसे ही डालेंगे इसमें, और पूरी सिलाई ऐसे ही बुनेंगे, फ्रेंड्स फिर से इसमें ही डालेंगे, एक, दो, यह तीन, और यह चार, यह ऐसे अब फिर से देखो क्या करना है इस वाले मैं बता देखती हूँ मैं आपको यहाँ पर लिया मैंने और मैंने दो बार डबल क्रोशिया किया अगले वाले मैं फिर से दो बार डबल क्रोशिया करूंगी यह देखें आप फिर यहाँ पर एक, दो, तीन में एक बार डबल ग्रोश्या यह एक, यह दो, और यह तीन और फूर्थ फूर्थ में यहाँ पर भी एक बार डबल ग्रोश्या अगले वाले में दो बार डबल ग्रोश्या एक ही वाले में है ना, यह देखिए यह देखिए, अब इससे अगले वाले में भी दो बार डबल ग्रोश्या यह ऐसे, यह देखिए, तो यह हमारी हलकी सी फिलाव में यहां तक आप इसको complete कर लें ऐसे ही बुनते हुए यह देखिए friends यह मेरा घेरा complete हो गया मैं यह चीज चाह रही थी यहां से उभरी हुई dress और यहां से नीचे से बैठी हुई यह तो यह देखिए इस तरीके से stress को हम बनाते हैं अब हम यहां पर देखिए क्या करेंगे इसको यह दो बार लिया और दो का एक और अगले में slip knot के थ्रू लेते हुए दो chain लेके इस thread को हम तोड लेंगे यहां पर और अब हम इस dress को decorate करेंगे यह देखिए यह आप किसी भी size के गोपाल जी के लिए पॉंचू बन जाएगा friends तो यहां से आपका खुला रहना चाहिए गल जिसे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझे बोलते हैं कि मैं हम छोटे गोपाल जी के लिए कितनी chain लें तो कोई गिंडने की जुरत नहीं है friends बस आप chain भुनिया और अपने गोपाल जी का सिरिस में से निकाल के देखिए और यह umbrella shape में बहुत ही प्यारी आपकी dress बनेगी अब मैं इसको बीड के साथ यहां से डेकोरेट करते हैं तो चलिए देखते हैं फिर फाइनली हमारी dress बनके कैसी तियार होती है यह देखिए friends अब हम मैं ऐसे बीड जो हूँ वो यह गलूगन की help से इनको पहले तो हम गले का जो finishing है यह वाली लाइन ऐसे को complete करेंगे फिर जो हमारा यह enhanced area है जहां पर हमने यह 4-4 लिये हुए है ना फिर हम इनको लगाएंगे तो पहले हम इस चीज को complete कर लें जो भी आपके पास decorative items हो उनके साथ यह देखिए friends मैंने यह उपर गले के चारों तरफ लगा दिये अब हम इन पे करेंगे बीडिंग यह जो हमारे enhanced areas है तो देखिए आप glue gun की help से या glue stick वो दूसरा जो होती है fabric glue होती है वो भी आप use कर सकते हैं तो मैं ऐसे इसको लटा के लगा रही हूँ ताकि इसकी finishing अच्छे से आए और इसकी clarity बनी रहे तो इस तरीके से आपने यह मैं हर एक उसके उपर रख रही हूँ अगर आपके पास ऐसा कोई material ना हो तो ऐसे भी dress बहुत सुन्दर लगती है यह देखिए ऐसे ही आप हर एक line में यह लगा ले फ्रेंट्स यह देखिए मेरे गोपाल जी ready है वेलेंटाइन डे के लिए तो यह मेरा surprise था कि मैं कैसी dress बनाओं और आपको last में बताओं कि मैं य अपने गोपाल जी के लिए डिजाइन कर रही हूं तो यह मैंने बनाई है अपने गोपाल जी के लिए वेलेंटाइन डे special dress यहां मैंने यह फ्लार्ज लगाए हुएं आप इसकी जगा क्रोशिया से बना के भी फ्लार्ज बना सकते हैं तो friends अगर आपको मेरी यह वेलेंटा और जरूर बताएं थैंक यू सो मच